Hello and welcome to BrijBala Education YouTube channel. आज के इस एजुकेशनल लेक्चर में बच्चों हम डिस्कस करने वाले हैं Class 10 के English chapter from the Diary of Anne Frank को। स्टूडेंट्स, ये Anne Frank की लिखी हुई एक डायरी का एक्सट्रैक्ट है। डायरी का मतलब इसमें कि उन्होंने अपने जीवन में होने वाली घटनाओं को एक नोटबुक में, अपनी डायरी में नोट किया था, तो उसका कुछ हिस्सा हमें यहाँ पढ़ने को मिल रहा है। ठीक है, वो काफ़ी पूरी बड़ी, काफ़ी बड़ी बुक है, उसका एक एक्सट्रैक्ट, एक हिस्सा हमें यहाँ पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, तो Anne Frank इसकी राइटर है, नो डाउट। आगे अब इस चैप्टर को शुरू करने से पहले हमें थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि Anne Frank कौन थी, उन्होंने किस सिचुएशन में ये डायरी लिखी थी। ठीक है, तो देखिए, एनालीज मैरी Anne Frank, जिनका जन्म हुआ था ट्वेल्थ जून 1929 को और जो फरवरी मार्च 1945 के आसपास जिनकी डेथ हुई हो गई थी। डेथ की एग्जैक्ट डेट पता नहीं है। वो एक जर्मन फैमिली, जर्मन फैमिली से बिलोंग करती थी। जर्मनी में पैदा हुई एक जूइश गर्ल थी। जूइश जो होता है वो एक रिलीजन होता है, जैसे हिंदूज मुस्लिम्स होते हैं वैसे ही ज्यूज होते हैं। ठीक है, who wrote while in hiding with her family and four friends in Amsterdam. उसने ये डायरी, Anne Frank ने ये डायरी तब लिखी थी जब वो छुपी हुई थी अपनी फैमिली और अपने चार दोस्तों के साथ एम्स्टरडेम में वो छुपी हुई थी during the German occupation of Netherlands in World War Two. World War Two चल रहा था, ठीक है, और, अ, जर्मनी जो है वो नीदरलैंड्स के ऊपर कब्जा कर रहा था। जब ये सब हो रहा था तो जर्मनी के जो लोग थे वो सहन नहीं करते थे बिल्कुल भी जूइश पीपल को, बहुत हेट करते थे जूइश पीपल को। उनको कंसंट्रेशन कैंप्स, कैंप्स में टॉर्चर किया जाता था और आखिर में मार भी दिया जाता था। ठीक है, तो इसीलिए ये फैमिली जो है वो उनसे बचने के लिए हाइडिंग में है, यानी कहीं छुपी हुई है। यहाँ पे साइड में एक फ़ोटो दिया गया है Anne Frank का, उसके बारे में Anne Frank ने क्या कहा है। ठीक है, this is a photo as I would wish myself to look all the time. ये एक ऐसी फोटो है जो मैं हर समय देखना चाहूँगी। Then I would maybe have a chance to come to Hollywood. शायद तब मुझे हॉलीवुड में एक चांस मिल जाए, क्योंकि उनके हिसाब से उनकी ये जो फोटो है वो काफ़ी सुंदर आई हुई है। ठीक है, तो ये फोटो Anne Frank को भी अपनी काफ़ी पसंद थी। आगे बढ़ते हैं हम इस, अ, बिफोर you read में Anne Frank के बारे में और कुछ जानने की कोशिश करते हैं। Her family had moved to Amsterdam after the Nazis gain power in Germany. Germany में जब नाजीज ने कंट्रोल ले लिया सरकार का, तब ये एम्स्टरडेम चली आई थी ये फैमिली उनसे डर के। बट वर ट्रैप्ड, लेकिन यहाँ आके वो फिर से फंस गए। When the Nazi occupation extended into the Netherlands, जब नाजीज ने अपना जो ऑक्यूपेशन है वो नीदरलैंड्स तक बढ़ा दिया, यानी नीदरलैंड्स के ऊपर भी अटैक करके उसको भी अपने कब्जे में करने की कोशिश की, तब ये नीदरलैंड्स में फंस गए। ठीक है, ये भाग के तो ये सोच के आए थे कि ये जर्मनी से बच जाएँगे, ठीक है, As per, uh, as persecutions against the Jewish population increased, the family went into hiding in July 1942. जो जूइश पॉपुलेशन के अगेंस्ट नाजीज के टॉर्चर्स थे, जब वो बढ़ने लगे तो ये फैमिली जुलाई 1942 में छिप गई। In hidden rooms in her father Otto Frank's office building. वो कहाँ छुपे? उसके फादर ओटो, ओटो फ्रैंक की ऑफिस बिल्डिंग में कहीं ये फैमिली छुप गई। After 2 years in hiding, 2 साल तक छुपे रहने के बाद the group was betrayed and transported to the concentration camp system. किसी ने इस ग्रुप को धोखा दिया, यानी इस ग्रुप में से किसी ने इनका पता नाजीज को बता दिया और फिर इस ग्रुप को कंसंट्रेशन कैंप में भेज दिया गया। वेयर एनी डाइड, और एनी वहाँ पे टॉर्चर्स को सहन नहीं कर पाई और मर गई। ऑफ टिफस, टिफस उसको एक डिजीज हो गई थी। In Bergen Belsen within days of her sister Margot Frank, और उसकी सिस्टर जो थी मार्गोट फ्रैंक थी, वो भी she also met the same fate, उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था वहाँ पे। Her father Otto, the only survivor of the group, return to Amsterdam. अब जितना भी ग्रुप वहाँ पे छुपा हुआ था, Anne Frank की पूरी फैमिली और 4 फ्रेंड्स, उस पूरे ग्रुप में से सिर्फ एक ही बंदा कंसंट्रेशन कैंप में से जिंदा वापिस आया था, वो था Anne Frank के फादर ओटो फ्रैंक, ठीक है, जो अकेले बचे थे उस पूरे ग्रुप में से। वो एम्स्टर्डम वापस आए वॉर के ख़त्म होने के बाद, to find that her diary had been saved, और तब उनको पता चला कि Anne Frank एक डायरी लिखती थी जो कि बच गई है, वो डिस्ट्रॉय नहीं की गई है। Convinced that it was a unique record, उनको लगा कि ये वर्ल्ड वॉर टू का एक बड़ा ही यूनिक रिकॉर्ड साबित होगी ये diary. He took action to have it published, इसीलिए उन्होंने Anne Frank की अपनी बेटी की लिखी हुई इस डायरी को पब्लिश करवाया। उनकी बेटी तो मर चुकी थी कंसंट्रे-, कंसंट्रेशन कैंप में टॉर्चर की वजह से, नाजीज टॉर्चर की वजह से। In English under the name the Diary of a Young Girl, और उन्होंने इस बुक का नाम क्या लिखा पब्लिश करवाने के बाद, the Diary of a Young Girl. यानी जो हम ये लेसन अब पढ़ने वाले हैं ये diary of the Diary of a Young Girl का एक पार्ट है। The diary was given to Anne Frank for her thirteenth birthday. ये जो डायरी गिफ्ट की गई थी Anne Frank को, ये उसके तेरहवें बर्थडे पे खाली डायरी गिफ्ट की गई थी। And chronicles the events of her life from twelfth June 1942 until the finally final entry of first August 1944। और इस डायरी में कब की घटनाएँ रिकॉर्डेड हैं? 12 जून 1942 को ये डायरी शुरू की थी Anne Frank ने, और 1 अगस्त 1944 को इसमें आखिरी एंट्री की थी। आखिरी बार उन्होंने अपनी, अ, जीवन के बारे में लिखा था। यानी ये 12 जून 1942 से लेके 1 अगस्त 1944 तक का अकाउंट है Anne Frank की ज़िंदगी का, जब वो, अ, जो है हाइडिंग में थी। It was eventually translated from its original Dutch into many languages. Originally तो ये डच में लिखी हुई है, नीदरलैंड्स की जो लैंग्वेज है डच लैंग्वेज उसमें लिखी गई है, लेकिन इसको फिर ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश में और बाकी सारी लैंग्वेजेस में। And became one of the world's most widely read books, और फिर जल्दी ही ये दुनिया की सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताबों में से एक बन गई। There have also been several films, इस डायरी के ऊपर बहुत सारी फिल्म्स, टेलीविज़न और काफ़ी थिएटिकल प्रोडक्शंस जो हैं की गई हैं, और एक ओपेरा भी इसके ऊपर बनाया गया है डायरी के ऊपर।
Described as the work of a mature and insightful mind, ऐसा कहा जाता है कि ये जो डायरी है ये एक छोटी लड़की की बेशक लिखी हुई है, लेकिन उसका दिमाग काफ़ी मैच्योर था, ठीक है, और काफ़ी इंसाइटफुल यानी काफ़ी क्रिएटिव, काफ़ी ज़्यादा सोच रखने वाला था। The diary provides an intimate explanation of examination of daily life under Nazi occupation. इस डायरी से पता चलता है कि किसी ज्यूइश की, ज्यूइश बंदे की लाइफ नाजी ऑक्यूपेशन के टाइम पे, नाजी अटैक के टाइम पे कैसी रही होगी। Anne Frank was has become one of the most renowned and discussed of the Holocaust victims. जितने भी होलोकास्ट विक्टिम्स रहे हैं, होलोकास्ट विक्टिम्स का मतलब जिन्होंने त्रासदियों को सहन किया है, जिन्होंने ऐसी, अ, जो है सिचुएशंस का सामना किया है जिनके बारे में हम सोच भी नहीं सकते, बहुत डिफिकल्ट सिचुएशंस का सामना किया है जहां उन्हें जान का खतरा भी था, ठीक है। तो Anne Frank की जो, अ, ये राइटिंग है ये होलोकास्ट विक्टिम्स के लिखे गए वर्क्स में से सबसे फेमस में से एक मानी जाती है। तो अब हम शुरू करते हैं अपना लेसन, ठीक है। अ, देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे। Writing in a diary is a really strange experience for someone like me. Diary लिखना मेरे जैसे किसी के लिए काफ़ी एक अजीब सा अनुभव रहने वाला है, काफ़ी स्ट्रेंज सा एक्सपीरियंस रहने वाला है। Not only because I have never written anything before, but also because it team seems to me that later on neither I nor anyone else will be interested in the musings of a 13-year-old school girl. ये क्या कहती है कि डायरी लिखना काफ़ी स्ट्रेंज एक्सपीरियंस होने वाला है मेरे जैसे किसी के लिए, सिर्फ इसीलिए नहीं कि मैंने पहले कुछ लिखा नहीं है, कोई ऐसे लेटर स्टोरी ऐसा मैंने कुछ नहीं लिखा है पहले, लेकिन इसीलिए भी कि फ्यूचर में जाके ना तो मैं और ना किसी और को एक 13 साल की लड़की की म्यूजिंग्स, म्यूजिंग्स यानी विचार, थॉट में कुछ इंटरेस्ट रहने वाला है। तो ये यहाँ पे क्या कह रही है कि मेरा इस डायरी को लिखने का ज़्यादा कुछ फ़ायदा मुझे लग नहीं रहा। क्यों नहीं लग रहा ज़्यादा फ़ायदा? क्योंकि मुझे नहीं लगता कि आने वाले समय में मुझे या किसी और को एक 13 साल की लड़की के विचारों को पढ़ने में कोई इंटरेस्ट रहेगा, इसलिए मैं, मुझे नहीं लगता कि इस डायरी को लिखने का कोई ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। Oh well it doesn't matter, चाहे कुछ भी हो मेरे लिए ये सब कुछ मैटर नहीं करता। I feel like writing, मुझे, अ, जो है मन कर रहा है लिखने का। And I have an even greater need to get all kinds of things off my chest. और सबसे बड़ी ज़रूरत क्या है, मेरे छाती पे काफ़ी बोझ है, मेरे मन में काफ़ी विचार हैं जिनको मुझे उतारना है, जिनको मुझे किसी के साथ डिस्कस करना है। अब कोई डिस्कशन करने के लिए मेरे पास कोई ट्रू फ्रेंड तो है नहीं, इसलिए मैं वो डिस्कशन किसके साथ करने वाली हूँ, अपनी डायरी के साथ। तो ये क्या कहना चाहते हैं, तो इस फर्स्ट पैराग्राफ से पता चलता है कि उसे पता, उसे ऐसा लग रहा था कि उसकी डायरी में किसी को इंटरेस्ट नहीं आएगा, लेकिन फिर भी उसके मन में बहुत सारी ऐसी बातें थी जो वो किसी के साथ शेयर करना चाहती थी, ठीक है, इसीलिए उसने डायरी लिखना जो है वो, अ, शुरू किया। Paper has more patience than people.
कागज़ के अंदर लोगों के मुकाबले ज़्यादा पेशेंस होती है। कागज़ लोगों की बातों को ज़्यादा ध्यान से सुनते हैं, समझते हैं। I thought of this saying as one of those days when I was feeling a little depressed and was sitting at home with my chin in my hands. ठीक है, एक दिन मैं अपने घर पे बैठी हुई थी, डिप्रेस्ड थी, ठीक है, अपनी चिन को, ठीक है, अपनी ठोड़ी को अपने हाथों में लेके बैठी हुई थी और कुछ सोच रही थी। तब मेरे मन में ये ख्याल आया कि पेपर में लोगों से ज़्यादा पेशेंस होती है, क्यों ना मैं अपनी एक डायरी लिखूं और अपने सारे थॉट्स उस डायरी के साथ शेयर करूं। बोर्ड एंड लिस्टलेस, उस दिन मैं काफ़ी बोर हो चुकी थी और लिस्टलेस थी, यानी कुछ भी एनर्जी नहीं बची थी मेरे अंदर। Wondering whether to stay in or go out, मैं सोच रही थी कि मैं यहीं अंदर ही रहूं या बाहर चली जाऊं। I finally stayed where I was brooding, आखिरकार मैं वहीं रही जहाँ पे मैं थी। ब्रूडिंग का मतलब होता है थिंकिंग, भाई किसी चीज़ के ऊपर सोचते हुए, ठीक है। आखिरकार मैंने डिसाइड किया कि मैं वहीं रही रहूँगी जहाँ पे मैं हूँ। Yes, paper does have more patience. हाँ, जब मैंने लिखना शुरू किया तब मुझे पता चला, हाँ लोग बिल्कुल सही कहते हैं, ये कहावत बिल्कुल सही है कि paper have more patience than people. And since I am not planning to let anyone else read this stiff back notebook grandly referred to as a diary, ठीक है, वो लोग सही कहते हैं कि पेपर में ज़्यादा पेशेंस होती है लोगों के मुकाबले, और क्योंकि मैं ये स्टिफ बैक्ड नोटबुक, ये स्टिफ बैक नोटबुक किसको कह रही है, अपनी डायरी को कह रही है, ठीक है, हार्ड बैक वाली, ठीक है, हार्ड बैक वाली नोटबुक किसको कह रही है, अपनी डायरी को कह रही है कि स्टिफ बैक नोटबुक को मैं किसी और को पढ़ने नहीं दूंगी, किसी और को पढ़ने के लिए नहीं दूंगी। इसको मैं क्या नाम, इसको क्या कहते हैं लोग, डायरी के नाम से जानते हैं। Unless I should ever find a real friend, कब तक मैं ये किसी को पढ़ने के लिए नहीं दूंगी, जब तक मुझे एक सच्चा दोस्त नहीं मिल जाता। It probably won't make a bit of difference, इससे शायद दुनिया को कोई ज़्यादा फर्क भी नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या डिसाइड किया इस पैराग्राफ में जो अंडरलाइन मैंने कर रखा है, Anne Frank ने डिसाइड किया है कि वो अपनी डायरी को किसी को पढ़ने नहीं देगी जब तक कि उसको एक अच्छा रियल फ्रेंड नहीं मिल जाता। Now I am back to the point that prompted me to keep a diary in the first place. I don't have a friend. अब मैं वापस उसी पॉइंट पे वापस आ गई हूँ कि मुझे डायरी लिखने के लिए किस चीज़ ने प्रॉम्प्ट किया, किस चीज़ ने मुझे जो है उकसाया डायरी लिखने के लिए, किस चीज़ ने उकसाया, मेरे पास कोई सच्चा दोस्त नहीं है, ठीक है। तो Anne Frank जो है काफ़ी लोग हैं उसके आसपास, लेकिन सच्चा दोस्त किसी को नहीं मानती है वो। Let me put it more clearly, मैं आपको और ज़्यादा सफाई से बताती हूँ। Since no one will believe that a thirteen year old girl is completely alone this world, क्योंकि इस डायरी अगर किसी को पढ़ने के लिए मिलेगी तो कोई भी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होगा कि तेरह साल की लड़की इस दुनिया में अकेली है। एंड I am not, मैं अकेली नहीं हूँ, लेकिन मेरे पास कोई असली दोस्त नहीं है। I have loving parents, मेरे पास प्यार करने वाले पेरेंट्स हैं, एक सोलह साल की बहन है, ठीक है। And there are about thirty people I can call friends, और लगभग तीस लोग ऐसे हैं, थर्टी लोग ऐसे हैं जिनको मैं दोस्त कह सकती हूँ। I have a family, मेरे पास एक भरा पूरा परिवार है। Loving aunts and a good home, ठीक है, प्यार करने वाली आंटियाँ हैं मेरे पास, एक अच्छा रहने के लिए घर है। No, on the surface I seem to have everything, ऊपर से देखने पे कोई भी कह सकता है कि मेरे पास सब कुछ है एक्सेप्ट my true friend, लेकिन मेरे पास एक सच्चा दोस्त नहीं है। All I think about when I am with friends is having a good time. जब मैं अपने दोस्तों के साथ होती हूँ तो मेरा एक ही मकसद होता है हैविंग अ गुड टाइम, मैं अच्छा समय बता, बिता सकूँ, अच्छा टाइम स्पेंड कर सकूँ। I can't bring myself to talk about anything but ordinary everyday things. जब भी मैं अपने दोस्तों के साथ होती हूँ तो मैं अपनी दिल की बातें खुल के नहीं कह पाती, सिर्फ आम बोलचाल की जो है बातें जो है उनके साथ कर पाती हूँ, कभी भी खुल के कुछ भी अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं कर पाती हूँ। We don't seem to be able to get any closer. मैं अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा क्लोज नहीं जा पाती। एंड that's the problem, और शायद वही जो है वो प्रॉब्लम है मेरे साथ। ठीक है, तो यहाँ पे जो Anne Frank है वो एक तरीके से अपने आप को भी रिस्पॉन्सिबल मान रही है, क्योंकि वो अपने दोस्तों के ऊपर उतना भरोसा नहीं करती जितना उसको करना चाहिए। Maybe it is my fault that we don't confide in each other. शायद मेरा ही, मेरी ही गलती है कि मैं, आ, अपने दोस्तों में उतना कन्फाइड, कन्फाइड का मतलब होता है कि पर्सनल चीज़ें बताना, प्राइवेट चीज़ें बताना, इतना ट्रस्ट अपने दोस्तों के ऊपर नहीं कर पाती। In any case that just how how things are, चाहे कुछ भी हो लेकिन मेरे साथ इस वक्त चीज़ें ऐसी हैं, इसलिए मैं डायरी के साथ अपनी सारी बातें शेयर करूँगी। एंड आज unfortunately they are not liable to change, और शायद चीज़ों की खुद की जिम्मेदारी नहीं है बदलने की। अगर मेरे व्यवहार में कोई परिवर्तन आएगा, मेरे बिहेवियर में कोई चेंज आएगा या मेरी फ्रेंड्स के बिहेवियर में कोई चेंज आएगा, तब चाहे कोई चीज़ बदल जाए या ना बदले, लेकिन सिचुएशन बदलने वाली नहीं है नियर फ्यूचर में। This is why I have started the diary, इसीलिए मैंने ये डायरी लिखना शुरू किया है। To enhance the image of this long awaited friend in my imagination, I don't want to jot down the facts in this diary the way most people would do, but I want the diary to be my friend. I am going to call this friend Kitty. तो यहाँ पे क्या कह रही है ये, यहाँ पे ये, अ, कहा जा रहा है कि इस लॉन्ग अवेटेड फ्रेंड जिसको मैं अपनी कल्पनाओं में हमेशा सोचती थी, तो वो लॉन्ग अवेटेड फ्रेंड किसको कह रही है? ऐसा दोस्त जिसका लंबे समय से उसे इंतजार था, ऐसा दोस्त वो कह रही है डायरी को। ठीक है, कि मेरी कल्पनाओं में जिस लंबे समय से मुझे जिस जो दोस्त का इंतज़ार था, मैं जॉट डाउन का मतलब होता है लिखना, फटाफट लिख देना। मैं किसी भी फैक्ट को इस डायरी में फटाफट लिख नहीं दूंगी जैसा कि अक्सर लोग करते हैं, लेकिन मैं इस डायरी को अपने फ्रेंड की तरह मानूंगी और मैं इस डायरी का एक नाम भी रखती हूँ, वो नाम है किटी। यानी Anne Frank ने अपनी डायरी का क्या नाम रखा? किटी नाम रखा अपनी डायरी का। Since no one would understand a word of my stories to Kitty, if I were to plunge right in, I'd better provide a brief sketch of my life, much as I dislike doing so. तो ये फर्स्ट पैराग्राफ में क्या कह रही है, ध्यान से समझिएगा, थोड़े से डिफिकल्ट वर्ड्स यहाँ पे यूज़ किए गए हैं, क्योंकि कोई भी मेरे, क्योंकि कोई भी मेरे वर्ड्स को समझ नहीं पाएगा, कोई भी किटी में लिखे गए मेरे स्टोरीज़ को समझ नहीं पाएगा अगर मैं सीधा लिखना शुरू कर दें, कर दूँगी तो सीधा टपक पड़ती हूँ बीच में कहीं तो। इसीलिए पहले बेहतर होगा कि मैं अपनी ज़िंदगी का एक ब्रीफ स्केच, अपनी लाइफ को ब्रीफली आपके सामने डिस्क्राइब करूँ। शायद मुझे पहले ऐसा ही करना चाहिए। Much as I dislike doing so, मुझे ये सब करना इतना पसंद नहीं है, मेरी लाइफ के बारे में दूसरों को बताना इतना पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी अगर भविष्य में कभी कोई मेरी इस डायरी को पढ़ने लगा तो उसको कुछ ज़्यादा समझ में नहीं आएगा, इसलिए बेहतर यही होगा कि मैं पहले अपने आप के बारे में थोड़ा कुछ बताऊं। My father the most adorable father I have ever seen, मेरे पापा सबसे ज़्यादा प्यार करने वाले फादर हैं जितने भी, भी मैंने आज तक देखे हैं। Didn't marry my mother until he was thirty six, उन्होंने थर्टी सिक्स की उम्र में मेरी माँ से शादी, शादी की। And she was twenty five, और जब शादी हुई तब मेरे father thirty six years old, old थे और मेरी मदर की उम्र जो है वो ट्वेंटी फाइव थी। My sister Margot was born in Frankfurt in Germany in nineteen twenty six, मेरी बड़ी बहन मार्गट जिसका जन्म फ्रैंकफर्ट जर्मनी में नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स में हुआ था। I was born on twelve June nineteen twenty nine, और मेरा जन्म ट्वेल्थ जून नाइनटीन ट्वेंटी नाइन को हुआ था। I lived in Frankfurt until I was four, चार साल की उम्र तक मैं फ्रैंकफर्ट में रही। My father immigrated to Holland in nineteen thirty three, nineteen thirty three में मेरे फादर हॉलैंड शिफ्ट हो गए। My mother Edith Holland Hollander Frank went with him to Holland in September, और मेरी मदर जिनका नाम एडिथ हॉलैंड होलैंडर फ्रैंक था वो हॉलैंड में मेरे पापा के साथ पास चली गई सितंबर में। ठीक है, यानी पहले तो उसके फादर हॉलैंड शिफ्ट हुए और उसके बाद उसकी मदर भी कुछ टाइम बाद हॉलैंड चली गई। मुझे और मार्गरेट को एचन के पास भेज दिया गया, एचन भेज दिया गया, एचन एक जगह का नाम है जहाँ पे मेरी दादी रहती थी। यानी दोनों बच्चियों को तो उन्होंने कहाँ भेज दिया, एचन में उनकी दादी के पास भेज दिया, और वो दोनों कहाँ शिफ्ट हो गए, हॉलैंड में शिफ्ट हो गए। ठीक है, Margot went to Holland in December, Margaret को मेरे मम्मी पापा ने हॉलैंड बुला लिया दिसंबर में। And I followed in February, और मैं भी हॉलैंड चली गई फेब्रवरी में। And I was plunked down on the table as a birthday present for Margot, और मुझे कब कब ले जाया गया, जब मार्गट को एक बर्थडे प्रेजेंट देने चा, देना चाहते थे मेरी फैमिली, तो उन्होंने बर्थडे प्रेजेंट के रूप में मुझे उसके सामने रख दिया। प्लंक्ड डाउन का मतलब जैसे कि कैजुअल वे में मेरे को वहाँ पे ले गए एक बर्थडे सरप्राइज के तौर पे मेरी बहन के बर्थडे पे। तो ये क्या कहना चाह रही है कि हॉलैंड में धीरे धीरे सारी फैमिली जो है वो शिफ्ट हो गई। I started right away at the Montessori nursery school, मैंने वहाँ पे मोंटेसरी नर्सरी स्कूल में एडमिशन लिया। I stayed there until I was six, मैं छः साल की उम्र तक वहाँ रही। At the at which time I started in the first form, मैंने फर्स्ट ग्रेड स्टार्ट कर दी थी, पहली क्लास में थी मैं उस वक्त। In the sixth form my teacher was Mrs Kuperus, जब मैं सिक्स्थ क्लास में थी तब मेरी टीचर थी मिसेस क्यूपरस, जो कि स्कूल की हेडमिस्ट्रेस भी थी।
At the end of the year we were both in tears. जब साल ख़त्म हुआ तो हम दोनों रो रहे थे, मिसेस क्यूप्रस भी और मैं भी। We said a heart breaking farewell, क्योंकि हम दोनों एक दूसरे को अलविदा कह रहे थे और ये दो, ये मौका हम दोनों के लिए, मेरी टीचर के लिए भी और मेरे लिए भी काफ़ी हार्ट ब्रेकिंग था, काफ़ी दिल दहला देने वाला, काफ़ी दिल तोड़ देने वाला एक्सपीरियंस था। In the summer of 1941 grandma fell ill. 1941 summer में मेरी दादी बीमार हो गई and had to have an operation, और उनका एक ऑपरेशन हुआ। So my birthday passed with little celebration, और इसलिए मेरे जन्मदिन 1941 में मेरे जन्मदिन पे ज़्यादा कुछ सेलिब्रेशन नहीं हो पाया क्योंकि मेरी दादी का ऑपरेशन हुआ था। Grandma died in January 1942. जनवरी 1942 में मेरी दादी जी की डेथ हो गई। No one knows how often I think of her and still love her. किसी को भी मैंने ये बात नहीं बताई है कि मैं अक्सर उनको याद करती हूँ और आज भी उनसे प्यार करती हूँ, मेरी दादी को। This birthday celebration in 1942 was intended to make up for the other and grandma's candle was lit along with the rest. ये जो 1942 में जो मेरा बर्थडे आया ये इसलिए अच्छे से मनाया गया क्योंकि पहले वाला बर्थडे नहीं अच्छे से मनाया जाए, अ, जाया गया था मेरा, मेरी दादी जी की बीमारी की वजह से। और जिस दिन मेरा बर्थडे मनाया गया उस दिन मेरी दादी जी के लिए भी एक कैंडल जला के साइड में रखी गई बाकी कैंडल्स के साथ। The four of us are still doing well. हम चारों आज अभी भी अच्छे हैं। And that brings me to the present date of 20 June 1942. और अब मैं उस डेट की बात करती हूँ 20 जून 1942 and the solemn dedication of my diary. और आज मैं अपनी इस डायरी को शुरू करने वाली हूँ, इस डायरी में लिखने वाली हूँ आगे की कहानी, ठीक है। डियरेस्ट किटी, तो डियरेस्ट किटी वो किसको कह रही है? डायरी को कह रही है। अपनी डायरी को वो किटी नाम से बुलाती है। Our entire class is quaking in its boots. Quaking in its boots का मतलब वो ऐसा लग रहा है कि उनके पैरों तो, पैरों तले की ज़मीन हिल रही है, यानी कुछ ज़्यादा ही जो है अर्थ शेकिंग होने वाला, कुछ ज़्यादा ही, अ, जो है बड़ा इंसिडेंट होने वाला है, ठीक है। तो वो अपने क्लासरूम की बात कर रही है, Anne Frank यहाँ अपने क्लासरूम की बात कर रही है कि हमारी पूरी क्लास जो है वो जड़ से हिली हुई है, सोच रही है कुछ। The reason of course is the forthcoming meeting in which the teachers decide who will move up to the next form and who will be kept back. शायद इसका कारण ये है, इसका कारण ऑफ कोर्स ये है आने वाली मीटिंग, फोर्थकमिंग यानी आने वाली मीटिंग जिसमें टीचर्स ये डिसाइड करने वाले हैं कि कौन अगली क्लास में जाएगा और किसको फैल करके उसी क्लास में रख दिया जाएगा। Half the class is making bets, आधी क्लास शर्त लगा रही है एक दूसरे के साथ। G N and I laugh ourselves silly at the two boys behind us. G N और मैं हमारे पीछे बैठे दो लड़कों की बातों पे हंस रही हैं। C N and Jacques, C N and Jacques उन दो लड़कों का नाम है, who have staked their entire holiday savings on their bet, जिन्होंने शर्त में अपनी पूरी छुट्टियों की बचत को लगा दिया है। यानी छुट्टियों के टाइम पे जितना भी पैसा उन लोगों ने, उन दोनों बच्चों ने बचाया था, वो सारा उन्होंने शर्त के रूप में बेट में लगा दिया है।
From morning to night it's you are going to pass. सुबह से लेकर शाम तक वो यही कह रहे थे, you are going to pass, तुम पास हो जाओगे। नो I am not, नहीं मैं नहीं होने वाला। हाँ तुम पास हो जाओगे। नो I am not, मैं नहीं होने वाला। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि वो एक दूसरे से शर्त लगा रहे थे कि तुम पास हो जाओगे, तो सामने वाला लड़का कह रहा है नहीं मैं नहीं होऊँगा पास, मैं शर्त लगा सकता हूँ, मैं फेल हो जाऊँगा, मेरे को इसी क्लास में रख देंगे। तो इस तरह की शर्तें उनको आपस में लग रही थी। Even G's pleading glances and my angry outburst can't calm them down. ठीक है, अब ये क्या कह रही है कि मेरी फ्रेंड जो मेरे साथ बैठी थी जी, प्लीडिंग ग्लांसेस, उसने, अ, जो है प्रार्थना करती हुई नज़रों से उनकी तरफ देखा। माई एंग्री आउटबर्स्ट, मैंने नाराज़गी से उनके ऊपर गुस्सा दिखाया, ठीक है, उनको झाड़ा, फिर भी वो शांत नहीं हुए, इसी तरह की बातें करते रहे हमारे पीछे बैठे दो लड़के। If you ask me there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back. अगर कोई मुझसे पूछे मेरी क्लास में इतने ज़्यादा डमीज़ हैं, इतने बेवकूफ़ बच्चे हैं कि लगभग 25% क्लास को तो फेल ही कर देना चाहिए। ठीक है, वो अपने स्टूडेंट्स की, अ, थिंकिंग बता रही है उसके मन में कैसी है। But teachers are the most unpredictable creatures on earth. लेकिन टीचर्स के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, ये दुनिया के सबसे ज़्यादा अनप्रिडिक्टेबल जी-, जीव होते हैं। ठीक है, ये क्या कब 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 क्या करेंगे इनके बारे में कोई भविष्यवाणी नहीं कर सकता। I am not so worried about my girlfriends and myself. मैं अपनी लड़की दोस्तों और अपने बारे में ज़्यादा चिंतित नहीं हूँ। Will make it, हम, मुझे लगता है कि हम में से ज़्यादातर तो पास हो ही जाएँगे। The only subject I am not sure about is maths. सिर्फ एक ही सब्जेक्ट है जिस पे मैं डाउटफुल हूँ, वो है maths. Anyway we all, all we can do is wait. लेकिन हम सब एक ही काम कर सकते हैं, वेट करना, टीचर्स की मीटिंग इंतज़ार ख़त्म होने का इंतज़ार करना। Until then we kept telling, keep telling each other not to lose heart. तब तक हम एक ही काम कर सकते हैं, एक दूसरे को दिलासा दे सकते हैं कि अपना दिल छोटा मत करो, सब कुछ सही होगा। यही बातें आपस में कर सकते हैं। I get along pretty well with all my teachers. मेरी मेरे टीचर्स के साथ बहुत अच्छी बनती है। There are 9 of them, 9 teachers हैं, 7 मैन एंड 2 विमेन, जिसमें से 7 मैन हैं और 2 विमेन हैं। Mister Keesing the old fogey who teaches maths was annoyed with me for ages. Mister Keesing जो कि मैथ्स के टीचर्स हैं, ओल्ड फोगी का मतलब ओल्ड फैशनड हैं वो थोड़े से, वो हमें मैथ्स पढ़ाते हैं और वो फोर एजेस का मतलब बहुत टाइम से मुझसे नाराज़ चल रही हैं। Because I talked so much, क्योंकि मैं क्लास में बातें करती रहती हूँ। आफ्टर सेवरल वार्निंग्स, कई चेतावनियों के बाद भी, कई बार वार्निंग देने के बावजूद भी, ही assigned me extra homework. ठीक है, मतलब मुझे जब मैं क्लास में बात करती थी वो मुझे कई वार्निंग देते थे और जब मैं नहीं मानती थी तो मुझे सज़ा के तौर पे, पनिशमेंट के तौर पे एक्स्ट्रा होमवर्क दे दिया करते थे। An essay on the subject a chatterbox a chatterbox. ठीक है, उन्होंने एक बार मुझे सज़ा दी चैटर बॉक्स इस टॉपिक के ऊपर एक ऐसे लिखने के लिए। चैटर बॉक्स आपको पता ही होगा, जो हमेशा चटर पटर करता रहता है, कभी चुप नहीं होता है, उसको कहा जाता है चैटर बॉक्स।
A chatterbox, what can you write about that? Chatterbox, इसके बारे में क्या लिखा जा सकता है? I'd worry about that later, I decided. मैं इसके बारे में बाद में सोचूंगी। I jotted down the title in my notebook, tucked it in my bag and tried to keep quiet. मैंने उस जोटेड का मतलब होता है जल्दी में लिखना। मैंने जल्दी जल्दी टीचर के दिए गए एक्स्ट्रा होमवर्क को, पनिशमेंट वाले होमवर्क को अपनी नोटबुक में लिखा, उसको अपने बैग में टक किया, डाला और फिर, अ, चुप बैठने की कोशिश की, क्योंकि मुझे पता था कि अगर मैं दोबारा बोलने, बोलती हुई पकड़ी गई तो शायद इससे भी ज़्यादा सीवियर पनिशमेंट मुझे मिल सकती है, इसीलिए मैं चुप हो गई, चुप रहने की कोशिश करने लगी। That evening after I finished the rest of my homework, the note about the essay caught my eye. उस शाम जब मैंने अपना बाकी काम पूरा कर लिया तो अब ये पनिशमेंट वाला एसे मेरी नज़रों में आया। I began thinking about the subject while chewing the tip of my fountain pen. मेरे फाउंटेन पेन की निब को अपने मुंह में दबा के मैं सोचने लगी। Anyone could ramble on and leave big spaces between the words. कोई भी रैम्बल ऑन का मतलब होता है लिखते जाओ, लिखते जाओ, लिखते जाओ, जो मन में आए लिखते जाओ, and leave big spaces between the words. Words के बीच में बड़े बड़े, बड़ी बड़ी जगह छोड़ो, यानी ऐसे को लंबा बना दो। मैं चाहूँ तो ऐसा कर सकती हूँ, but the trick was to come up with convincing arguments. लेकिन मुझे लगा कि मुझे कुछ कन्विंसिंग आर्ग्यूमेंट्स देनी चाहिए, कुछ आर्ग्यूमेंट्स देनी चाहिए to prove the necessity of talking, ताकि मैं अपने टीचर को साबित कर सकूं कि बच्चों के लिए बातें करना, टॉकेटिव होना, बातूनी होना कितना ज़रूरी है। तो यहाँ पे क्या कह रही है इन चार लाइनों में Anne Frank क्या कह रही है, वो कह रही है कि वैसे तो मैं बाकी बच्चों की तरह, अ, रैम्बल ऑन कर सकती हूँ, जो मन में आए वो लिखी जा सकती हूँ, बड़े-बड़े स्पेसेस छोड़ सकती हूँ वर्ड्स के बीच में, ठीक है, और अपना जो होमवर्क है वो अपना पनिशमेंट होमवर्क जो है वो पूरा कर सकती हूँ, लेकिन रादर, रादर मैं कुछ ऐसी आर्ग्यूमेंट्स दूंगी जिससे मेरे टीचर को लगे कि टॉकिंग कितनी ज़रूरी होती है स्कूल स्टूडेंट्स के लिए। I thought and thought and suddenly I had an idea. मैंने काफ़ी सोचा और आखिरकार मेरे दिमाग में एक विचार आया, एक आइडिया आया। I wrote the 3 pages Mister Keesing had assigned me. मैंने 3 पेजेस लिखे उस टॉपिक के ऊपर जो मेरे कीसिंग ने, मेरे सर मिस्टर कीसिंग ने मुझे लिखने के लिए दिए थे। मिस्टर कीसिंग काफ़ी सेटिस्फाइड थे मेरे काम से जब मैंने उन्हें दिखाया। I argued that talking is a student's trait. मैंने अपने ऐसे में क्या-क्या आर्ग्यूमेंट्स दी। मैंने कहा कि टॉकिंग, बातें करना, एक बच्चे का ट्रेट है, एक बच्चे का लक्षण है, एक बच्चे का कैरेक्टर है, स्टूडेंट का कैरेक्टर है बातें करना। And that I would do my best to keep it under control. और मैंने उस ऐसे में ये भी प्रॉमिस किया मिस्टर कीसिंग से कि मैं अपने इस ट्रेट को कंट्रोल करने की भरपूर कोशिश करूँगी। But that I would never be able to cure myself of the habit since my mother talked as much as I did it. लेकिन फिर भी मैं अपने आप को पूरे तरीके से क्योर नहीं कर सकती इस बीमारी से, बातें करने की इस बीमारी से, क्योंकि मेरी, मेरे अंदर ये बीमारी जेनेटिक है। मेरी मदर भी काफ़ी बातूनी है और मुझे ये कैरेक्टर उन्हीं से मिला है। Not more and there is Not much you can do about inherited traits. और इनहेरिटेड ट्रेट्स के बारे में हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। इनहेरिटेड ट्रेट का मतलब होता है वो लक्षण जो हमें हमारे माँ बाप से मिलते हैं, ठीक है। जैसे आपके चेहरे की बनावट है, ठीक है, इस चीज़ को आप ज़्यादा बदल नहीं सकते क्योंकि ये इनहेरिटेड ट्रेट है, ये आपको अपने पेरेंट्स से विरासत में मिली है। तो यहाँ पे यही आर्ग्यूमेंट चैटर बॉक्स ऐसे में Anne Frank ने दी है अपने टीचर मिस्टर कीसिंग को कि मेरे अंदर टॉकेटिव होना एक इनहेरिटेड ट्रेट है क्योंकि मेरी मदर भी काफ़ी बातें करती है और इनहेरिटेड ट्रेट्स के बारे में हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। Mister Keesing had a good laugh at my arguments. Mister Keesing मेरे, अ, आर्ग्यूमेंट्स के ऊपर, ठीक है, हंसे, ठीक है। But when I proceeded to talk my way through the next lesson, लेकिन जब अगले लेसन के वक्त भी मैंने क्लास में बोलना चालू रखा, he assigned to me a second essay, उन्होंने एक और ऐसे मुझे दिया लिखने के लिए। This time it was suppose to be on, इस बार उनके ऐसे का टाइटल था एन इनकोरिजिबल चैटर बॉक्स, एक ऐसा चैटर बॉक्स जिसको ठीक नहीं किया जा सकता। इनकोरिजिबल का मतलब जिसको ठीक नहीं किया जा सकता। I handed it in, मैंने वो ऐसे भी लिख दिया और उनको दे दिया। Mister Keesing had nothing to complain about for two whole lessons, अगले दो लेसन्स तक मिस्टर कीसिंग को कोई शिकायत नहीं थी मुझसे। However during the third lesson, लेकिन जब थर्ड लेसन वो क्लास में दे रहे थे, I he had finally had enough, फिर उनकी जो धैर्य था, उनकी जो पेशेंस थी वो जवाब दे गई। Anne Frank as a punishment for talking in class, Anne Frank class में ज़्यादा बातें करने के लिए पनिशमेंट के तौर पे तुम्हें एक ऐसे लिखना है जिसका टाइटल होगा quack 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 said mistress Chatterbox. ठीक है, इस बार देखिए काफ़ी अजीब सा टाइटल दिया है टीचर ने Anne Frank को, quack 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 said mistress Chatterbox, ये उसके ऐसे का टाइटल होने वाला है। ठीक है, the class roared, the class roared का मतलब पूरी क्लास जो है वो ठहाके लगा लगा के हंसी, क्योंकि टाइटल ही ऐसा था। I had to laugh too, मुझे भी हंसना पड़ा। वैसे तो मैं एम्बेरस्ड फील कर रही थी लेकिन मुझे भी हंसना पड़ा। Though I had nearly exhausted my ingenuity on the topic of chatterboxes. Chatterboxes के ऊपर जितना मैं लिख सकती थी उतना मैं लिख चुकी थी। मेरी इंजेन्युटी यानी मेरी ओरिजिनलिटी अब ख़त्म हो चुकी थी। मैं अब और विचार करके, नए विचार करके इस टॉपिक पे नहीं लिख सकती थी, क्योंकि पहले ही दो बड़े बड़े ऐसे मैं मिस्टर कीसिंग को लिख के पकड़ा चुकी थी। It was time to come up with something else, अब मुझे कुछ और अलग करने का टाइम आ गया था। समथिंग ओरिजिनल, कुछ original. My friend San, who is good at poetry, offered to help me write the essay from beginning to end in verse. मेरे एक फ्रेंड है सैन, जो पोइट्री करने में काफ़ी अच्छी है, ठीक है, उसने मुझे, अ, मदद करने की हामी भरी कि मैं तुम्हें वर्स में, वर्स में यानी पॉइंट, पोएम की फॉर्म में ये ऐसे लिखवाने में हेल्प करूँगी शुरू से लेके एंड तक। यानी इस बार जो होमवर्क दिया टीचर ने, मैं उसको एज अ पोएम लिखने वाली थी मेरे फ्रेंड मिस्टर, अ, वो सैन की हेल्प से।
I jumped for joy, मैं काफ़ी खुशी से आ, कूदने लगी जब मेरे फ्रेंड ने मेरे मुझे हेल्प करने के लिए हाँ कर दी। Mister Keesing was trying to play a joke on me with this ridiculous subject. Mister Keesing ने पूरी क्लास के सामने इस सब्जेक्ट पे मेरा जोक बना दिया था, मेरा चुटकुला बना दिया था, पूरी क्लास मुझ पे हंसती थी। But I make sure the joke was on him. लेकिन मैंने पक्का कर लिया था अपने मन में कि मैं इस जोक को वापस पलट दूंगी और उन्हीं के ऊपर जोक बना दूंगी इसको, ठीक है। I finished my poem, मैंने अपनी पोएम फिनिश की एंड it was beautiful, और काफ़ी सुंदर पोएम लिखी गई थी। It was about a mother duck and a father swan with three baby ducklings. इस पोएम में एक मदर डक थी, एक फादर स्वैन था और उनके तीन बेबी डकलिंग्स थे, तीन बच्चे थे, ठीक है। Who were beaten to death by the father because they quack too much, ठीक है। अब जो तीन बेबी डकलिंग्स थे वो कुछ ज़्यादा ही क्वैक क्वैक करते थे, इसलिए उनके फादर ने उनको काट काट के मार दिया, ठीक है। तो ये पोएम थी उसकी। Luckily Mister Keesing took the joke the right way, ठीक है। मेरी किस्मत अच्छी थी कि मिस्टर कीसिंग ने इसको नेगेटिव लेने की बजाय पॉजिटिवली लिया, मजाक की तरह लिया। He read the poem to the class, उनको पोएम इतनी अच्छी लगी कि उन्होंने ये पोएम पूरी क्लास को पढ़ के सुनाई। Adding his own comments and to several other classes as well. उन्होंने अपने कमेंट्स भी दिए कि पोएम कैसी लगी कैसी नहीं, और अपनी बाकी क्लासेस में भी उन्होंने ये पोएम सुनाई। Since then I have been allowed to talk and haven't been assigned any extra homework. तब से मिस्टर क्लास कीसिंग की क्लास क्लास में मुझे बोलने की इजाज़त मिल गई और पनिशमेंट के तौर पे मुझे कोई एक्स्ट्रा होमवर्क भी नहीं दिया जाता है। ऑन the contrary, इससे उल्टा Mister Keesing is always making jokes this day. यानी इस पोएम के बाद मुझ में तो कोई बदलाव नहीं आया, पनिशमेंट तो मिली थी मुझे, ठीक है। ये पोएम लिखने के बाद मुझ में तो कोई बदलाव नहीं आया, लेकिन लेकिन मिस्टर कीसिंग बदल गए थे, ठीक है। अब वो अपनी क्लास में काफ़ी जोकिंगली पढ़ाने लगे थे, बीच बीच में जोक्स क्रैक करने लगे थे। योर्स एन ए, तो डायरी के लास्ट में हम लिखते हैं, डायरी लिखने वाले का नाम, उसका नाम है एन ए, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये लेसन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अगर आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिली तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना मत भूलिएगा। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें BrijBala Education यूट्यूब चैनल को। नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाने के बाद ऑल पे क्लिक करें ताकि जैसे ही हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तुरंत उसकी नोटिफिकेशन आपके डिवाइस तक पहुंच जाए। जाने से पहले एक बार वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को भी ज़रूर चेक कीजिएगा, क्योंकि उन लिंक्स में हमने आपकी क्लास के लिए काफ़ी यूज़फुल कंटेंट ऑलरेडी अवेलेबल करवा रखा है, ठीक है। Keep loving, keep supporting, stay with us.